हेलो एवरीवन, मेरा नाम है प्रमोद और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel exam job hub. तो दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं एक बहुत बड़ी बिग अपडेट के बारे में जो कि आई है CRPF की तरफ से। तो दोस्तों, ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन आया है CRPF की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर। तो जहाँ पे मैं बताने वाला हूँ crpf paramedical staff जो एग्जामिनेशन है उसकी जहाँ पे एग्ज़ाम डेट घोषित कर दी गई है और आपके जो एडमिट कार्ड है कब आने वाले हैं, ये सब कुछ आपको डिटेल में इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगेगी तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आपके सपोर्ट की मेरे को बहुत ज़रूरत है। आपके जो शेयर और लाइक से ही मेरे को जहाँ पे मोटिवेशन मिलती है नई वीडियो बनाने के लिए। तो दोस्तों, जहाँ पे देख सकते हैं CRPF पुलिस बल गृह मंत्रालय नोटिस जहाँ पे आ चुका है। तो सबसे पहले जो इसका जो रोज़गार समाचार था, यानी कि जो एप्लीकेशन डेट निकली थी आपकी, जो 18 जुलाई से 24 जुलाई 2020 में इसके जो एग्ज़ाम जो फॉर्म फिलअप होना शुरू हुए थे ऑफलाइन के द्वारा। उसके बाद इसकी जो आपको पता ही है कि रनिंग कब हुई थी, तो इसकी जो पैरामेडिकल स्टाफ की भर्ती है जो चौदह बारह दो हज़ार बीस को हुई थी, यानी कि दिसंबर महीने के या जनवरी महीने में जब भी आपने दौड़ लगाई होगी आपको पता ही होगा, जहाँ पे डेट भी बताई है। उसके बाद जहाँ पे देख सकते हैं कि इनका जो एग्ज़ामिनेशन डेट है वो जहाँ पे जारी कर दी गई है। तो देख सकते हैं कि इनका एग्ज़ाम ऑफलाइन होगा या ऑफलाइन होगा, तो देख सकते हैं। तो दोस्तों, जहाँ पे इसका जो एग्ज़ाम है ऑनलाइन होने वाला है, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा आपका इकतीस मार्च को, जहाँ पे आपका एग्ज़ामिनेशन डेट जहाँ पे पूरी घोषित कर दी गई है आपका, जहाँ पे इस दिन पेपर कंडक्ट होने वाला है। तो उसके बाद जहाँ पे देख सकते हैं आपकी जो लिखित परीक्षा में दो घंटे का एक प्रश्न होगा, यानी कि दो घंटे का आपको जहाँ पे समय मिलेगा पेपर को करने के लिए, जिसमें एक एक नंबर के बीस क्वेश्चन आपको होंगे, यानी कि आपकी इसमें general intelligence and reasoning and general awareness के साथ साथ जो तीस तीस प्रश्न आपके आएंगे, न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड, इंग्लिश, हिंदी, इनमें से आपको ऑप्शन जहाँ पे दी गई है हिंदी करनी है या इंग्लिश करनी है। कुल आपके सौ जहाँ पे क्वेश्चन होंगे और जहाँ पे आपका सौ नंबर का टेस्ट होने वाला है। तो जहाँ पे नॉन टेक्निकल की भर्ती थी, गैर तकनीकी पदों के लिए computer based test, computer based test आपका होने वाला है। तो इसके जो एग्ज़ाम के लिए जो एडमिट कार्ड है कब जहाँ पे जारी होंगे, तो इसके एग्ज़ाम के लिए एडमिट कार्ड है इक्कीस मार्च को जहाँ पे आपके एडमिट कार्ड इनकी ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर आ जाएंगे। तो जहाँ पे चेक कर सकते हैं कि इक्कीस मार्च इन्होंने दी है कि इनकी वेबसाइट पर आपको एक लिंक दिया जाएगा, वहाँ से आप अपना जो एडमिट कार्ड है उसे डाउनलोड कर सकते हैं। और आपने जहाँ पे अपने जो इसके साथ साथ आपके मोबाइल पे आपको एसएमएस भी भेज दिया जाएगा, जे जहाँ पे बताया है।
तो उसके बाद आपके जो आप जब आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा, आपका एग्जामिनेशन होगा, तो तब आपको क्या क्या लेकर जाना है ये भी जहाँ पे बताया गया है। दो आपकी पासपोर्ट साइज़ की रंगीन फ़ोटो, कलर फ़ोटो होनी चाहिए, दो नवीनतम फ़ोटो एवं मूल पहचान पत्र आपके पास होना चाहिए। तो जहाँ पे देख सकते हैं कि आपके पास जो पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो होनी चाहिए आपके साथ, और आपका जो आईडी card, Aadhaar card, PAN card कुछ आपके पास होना ज़रूरी है। उसके बाद दोस्तों जहाँ पे जय भारती जी जो पैरामेडिकल स्टाफ के लिए जो एग्ज़ामिनेशन है वो आपका जहाँ पे 31 मार्च को जहाँ पे जो एग्ज़ाम डेट रखी गई है। उसके बाद जो टेक्निकल इसमें पद थे उस जिसमें निरीक्षण डेंटिस्ट जहाँ उप निरीक्षक, स्टाफ नर्स जहाँ रेडियोग्राफर, इनकी जो एग्ज़ाम डेट है वो बाद में जहाँ पे घोषित कर दी जाएगी। तो अभी तक सिर्फ जहाँ पे पैरामेडिकल स्टाफ के लिए जो सफाई वाला, कुक, बार्बर, उनके लिए ये सिर्फ एग्ज़ाम डेट घोषित कर दी गई है। तो दोस्तों जहाँ पे देख सकते हैं कि CRPF की तरफ से बहुत बड़ी अपडेट आ चुकी है, जो जहाँ पे पैरामेडिकल स्टाफ के लिए एग्ज़ाम डेट और एडमिट कार्ड जहाँ पे कब आपके डाउनलोड होंगे ये सब कुछ बताया गया है। प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दे। तो दोस्तों इसका नोटिफिकेशन हमारे Teligram चैनल पे भी मिल जाएगा, वहाँ से इस नोटिस को डाउनलोड करके आप खुद भी इसको चेक कर सकते हैं।